So Hello Guys, कैसे हैं? आप लोग मीद करता हूँ अच्छे हूँगे दोस्तों आज की वडियो में हम बात करने वाला है बीटा फोर का स्पीकर के बारे में जो की यह आप देख सकते हूँ Impact Series का 1000W में 8 Ohms का स्पीकर होने वाला है बेस स्पीकर होने वाला है अठारेंज का और यहां पर है ओरिजनल स्पीकर का श्टीकर चोकि आप ओरिजनल पहचान सकते हैं तो यहां पर सभी स्पीकर में लोगो आपको देखने को मिल जाता है इसका मोडल है C18 1000 वाट में और इसका प्राइज है 9000 रुपे और यह मार्केट में लगबग आपको 500 रुपे के आजपस ज़्यादा मिल सकता है और यहां पर स्पीकर आप देख सकते हो यह 1000 वाट का स्पीकर होने वाला है 8 Ohms के अंदर दूसरे स्पीकर करें तो यह भी Impact Series का Beta 4 का स्पीकर आपको देखने को मिलता है जो की 8 Ohms का स्पीकर होने वाला है यहां पर आपको Beta 4 का Logo देखने को मिल जाता है और बार्कोड वगएर भी आपको देखने को मिल जाते हैं इस स्पीकर में मोडल लंबर आप देख सकते है 18 EM 1500 जो की 1500 वार्ड RMS 4 में इस स्पीकर यहां पर देखने को मिल जाता है यहां पर प्राइस के बारें बात करें तो 14,000 रुपे आपको देखने को मिल रहा है इस स्पीकर आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से आपको इस स्पीकर देखने को मिल रहा है जो की काफी अच्छा इस स्पीकर देखने में लग रहा है यहाँ पर आप देखेंगे तो सभी स्पीकर में यहाँ पर बीटा 4 का ब्रैंडिंग इंपक्ट सीरिस का स्पीकर हम देख रहे हैं इसका मोडल TB100 है जो की 1200 वाड़ RMS 4 में स्पीकर देखने को मिलता है और इसका प्रैस लगवाग 11000 रूपे के आज-पास में मिल सकता है और ग occupies यहाँ पर जितना भी स्पीकर का प्रैस रहेगा वो अब लगवाग 5000 से 1000 रूपे के आज-पास में कम ज्यादा हो सकता है तो यहाँ पर हम दूसरा speaker बात करते हैं दूसरे model का design आप देख सकते हो अलग है और यह भी base speaker आपको देखने को मिल रहा है इस speaker आप देख सकते हो यहाँ पर branding, logo और इसका barcode भी देखने को मिल जाता है और यह speaker 1200 वार्ड आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पर आप देखेंगे तो beta 4 का ही exclusive best यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है मतलब यह exclusive best design है और यह C18-1200 है जो कि PIDO में आपको देखने को मिलता है उसी type से यह आपको changes में देखने को मिल रहा है और इसका price 11,000 रुपे है यहाँ पर QR code वगेरा सारा चीज देखने को मिल जाता है प्लस इसमें एक monogram भी मिल जाता है यहाँ पर इस speaker जो है एक PD model speaker हम बोल सकते हैं इसे जो कि काफी heavy speaker में से माना जाता है और आप इसका changes frame देख सकते हो काफी heavy changes frame देखने को मिल जाता है terminal socket आपको देखने को मिल रहा है जो कि काफी अच्छे देखने में लग रहा है PD 1860 आपको देखने को मिल रहा है जो कि इसका price आप देख से सकते हो price कम ज़्यादा हो सकता है साड़े सत्रह जर पे कासपस में यह speaker आपको मिलता है और यह अगला speaker हमारा है 21 inch का जो कि 5 inch voice coil में आपको देखने को मिल रहा है और इसका price आप चेकाउट करी सकते हो price जो है वो थोड़ा बहुत up down हो सकता है और इसका terminal socket side side में दिया गया है left and right ऐसा करके यहाँ पर इसका terminal socket दिया गया है मतलब कि इसका voice coil भी आपको अलग type से देखने को मिल सकता है यहाँ पर है अगला और last model जो कि है 21 inch का 3000 watt का speaker Vita 4 के तरफ से और यह आप देख सकते हो EM 21 inch 6 inch का voice coil काफी बड़ा voice coil इसमें लगा हुआ है price एप्रोक्स 28,000 रपे का इस बस में speaker का price देखने को मिल रहा है speaker का magnet आप देख सकते हो काफी बड़ा देखने को मिल रहा है और सभी speaker black color में देखने को मिल जाते है तो चलिए गाइस आज के वीडियो में बस speaker का price details के उपर वीडियो थे कि यहाँ पर beta 4 का base speaker 18 inch में इसका price हमें क्या देखने को मिल जाता है market में तो सभी का price में आपको दिखा दिया है वीडियो का असल गर नीचे comment box में बताएगा और वीडियो को like share और चैनल को लिचे का subscribe मिलता है अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद वन्दे मातरम